जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपको kp study point YouTube channel में। तो आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं एसएससी कांस्टेबल जीडी भर्ती 2022 की। अगर आप सभी तैयारी कर रहे हैं, यानी कि इसका फॉर्म अगर आप सभी अप्लाई कर दिए हैं या फॉर्म अप्लाई करने वाले हैं, तो आज की इस वीडियो में जानेंगे इस भर्ती में जो आपका सीबीटी एग्जाम होगा उसमें सिलेक्शन लेने के लिए कितना आपको मिनिमम, यानी कि मिनिमम इस साल जो है आपका क्वालिफाइंग मार्क्स जो है सीबीटी एग्जाम में कितना रखा गया है, इस वीडियो में आपको बताएंगे। और आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं ये एसएससी का ऑफिशियली नोटिफिकेशन है और इसी नोटिफिकेशन में जो है मिनिमम जो क्वालिफाइंग मार्क्स है, यानी कि सीबीटी एग्जाम पास करने के लिए मिनिमम आपको कितना नंबर लाना होगा उसकी डिटेल्स आपको देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं तेरह नंबर पैराग्राफ के अंतर्गत मोड ऑफ सिलेक्शन में आप सभी को सबसे पहले बता दें, इस साल जो आपका एग्जाम है आप सभी को पता है 160 मार्क्स यानी कि 160 नंबर का जो है होने वाला है और टोटल जो आपका प्रश्न है 80 क्वेश्चंस रहेंगे, यानी कि प्रत्येक प्रश्न आपका दो नंबर का जो है इस साल रहने वाला है। तो 160 नंबर का आपका कुल जो है इस साल एग्जाम होगा। और यहाँ पे आप सभी देख लीजिए जो आपका सीबीटी एग्जाम है इसमें मिनिमम जो क्वालिफाइंग मार्क्स है उसके बारे में यहाँ पे डिटेल्स दिया गया है। यानी कि यहाँ पर देखेंगे अनरिजर्व यानी कि जो सामान्य कैटेगरी के स्टूडेंट है अनरिजर्व से बिलोंग करते हैं उनको जो है थर्टी परसेंट यहाँ पे लाना होगा, यानी कि इसका जो टोटल मार्क्स है टोटल मार्क्स का जो है थर्टी परसेंट आपको लाना होगा इसके सीबीटी एग्जाम में सिलेक्शन के लिए। ये मिनिमम जो है मार्क्स यहाँ पे बताया गया है। तो यहाँ पे आप सभी को पता है जो आपका टोटल मार्क्स है 160 और इसका अगर आप सभी 30 परसेंट निकालते हैं तो आपका जो यहाँ पे हो जाएगा 48 नंबर, यानी कि आपको मिनिमम जो है 48 नंबर लाना होगा अगर आप सभी अनरिजर्व कैटेगरी से हैं तो। 48 नंबर से अगर आपका एक भी कम आता है तो आप डायरेक्ट जो है डिसक्वालीफाई हो जाएंगे। और इसके अलावा आप सभी यहाँ पर देखेंगे जो ओबीसी या ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट है उनके लिए 25 परसेंट जो है टोटल मार्क्स का रखा गया है। तो टोटल मार्क्स का अगर आप सभी 25 परसेंट यहाँ पे निकालेंगे तो आपका जो यहाँ पे आएगा आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं 40 नंबर जो है आपका आने वाला है, यानी कि मिनिमम जो है आपको 40 नंबर ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट को जो है लाना होगा। यानी कि ओबीसी या ईडब्ल्यूएस से बिलोंग करते हैं तो आपको 40 नंबर जो है 160 में से आपको मिनिमम जो है लाना होगा इसके क्वालिफाइंग के लिए। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे ऑल अदर जो कैटेगरी के स्टूडेंट है यानी कि अनरिजर्व ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के छोड़कर बाकी जितने भी कैंडिडेट है उनके लिए यहाँ पे बात किया जाए तो 20 परसेंट आपको यहाँ पे नंबर लाना होगा। तो 160 का अगर आप सभी 20 परसेंट यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे तो आपका 32 जो है यहाँ पे आने वाला है। तो यहाँ पे आपका जो है बत्तीस आपका जो है मिनिमम नंबर जो है ऑल अदर कैटेगरी, जैसे कि एस सी एस टी जो कैंडिडेट है उनको यहाँ पे मिनिमम जो है बत्तीस जो है आपको नंबर लाना होगा इसे क्वालिफाई करने के लिए। तो दोस्तों ये जो आपको मैंने बताया है अनरिजर्व के लिए अड़तालीस, O B C W S के लिए चालीस और ऑल अदर कैटेगरी के लिए बत्तीस, ये एक मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स है। और इसका मतलब ये नहीं है कि अगर आपका इतना नंबर आ जाता है तो आपका सीबीटी एग्जाम में जो है रिजल्ट रहेगा, क्योंकि दोस्तों ये जो है कट ऑफ के ऊपर डिपेंड करता है। आपके स्टेट, आपके एरिया और आपके कैटेगरी के ऊपर जो है आपका कट ऑफ बनता है, आप सभी को पता होगा। तो वहाँ पे डिपेंड करता है कि कितने वैकेंसी है और कितना कट ऑफ जा रहा है। लेकिन ये एक मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स है, इससे अगर आपका कम आता है तो आप डायरेक्ट जो है डिसक्वालीफाई हो जाएंगे। और दोस्तों आप सभी को बता दें एसएससी कांस्टेबल जीडी की अगर आप सभी तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए बेस्ट बुक होने वाला है चक्षु पब्लिकेशन का। यह एक कंप्लीट गाइड है जिसमें आपको सभी सब्जेक्ट देखने को मिल जाएंगे जिससे एसएससी कांस्टेबल जीडी के एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं। इसके अलावा चक्षु पब्लिकेशन का प्रैक्टिस सेट भी आता है, तो इन दोनों बुक को आप सभी परचेज कर सकते हैं। लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या नज़दीक के मार्केट से भी जाकर इस बुक को आप सभी परचेज कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे बात करें, आप में से काफ़ी सारे स्टूडेंट का ये भी सवाल होगा कि जो इसका मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स है क्या इतना भी कट ऑफ किसी स्टेट में जाता है। तो आप सभी को बता दें नॉर्थ ईस्ट के जितने भी स्टेट है वहाँ पे जो कट ऑफ है इतना ही के आसपास आपको देखने को मिलेगा सीबीटी एग्जाम में, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट में जितने भी स्टेट है जैसे कि मणिपुर हो गया, मिजोरम हो गया, सिक्किम, ये सभी जो स्टेट है यहाँ पे कट ऑफ काफ़ी कम जाता है। इसके अलावा अगर आप सभी साउथ एरिया में चले जाएंगे तो वहाँ पे भी देखेंगे कट ऑफ काफ़ी कम जाता है। हालांकि जो आपका यूपी, बिहार और झारखंड, वेस्ट बंगाल, ये सभी जो स्टेट है यहाँ पे कट ऑफ जो है इतना नहीं जाएगा, इससे जो है काफ़ी ज़्यादा जाता है, क्योंकि आप सभी को पता होगा यूपी, बिहार, वेस्ट बंगाल यहाँ जो है मैक्सिमम कैंडिडेट गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करते हैं, जिस कारण से यहाँ पे कट ऑफ जो है काफ़ी ज़्यादा हाई जाता है। वहीं साउथ एरिया में जाएंगे तो वहाँ पे कम आपको कट ऑफ देखने को मिलेगा और इसके अलावा नॉर्थ ईस्ट के एरिया में भी। तो दोस्तों I hope आप सभी समझ गए होंगे ये मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स है जो मैंने आपको नंबर बताए हैं। यहाँ पे अनरिजर्व के लिए अड़तालीस और O B C W S के लिए चालीस और इसके लिए जो बत्तीस है, इससे कम नंबर आपको नहीं लाना है। आप जिस भी कैटेगरी में है, जैसे अनरिजर्व में है तो अड़तालीस से आपको कम नहीं लाना है, क्योंकि अड़तालीस से कम लाएंगे तो आप डायरेक्ट जो है डिसक्वालीफाई हो जाएंगे। इसके अलावा यहाँ पर देखेंगे तेरह पॉइंट तीन पैराग्राफ में एनसीसी जो होल्डर है, जिनके पास एनसीसी का सर्टिफिकेट है, अगर एनसीसी सी सर्टिफिकेट अगर आप सभी फॉर्म अप्लाई करते समय इसका डिटेल्स दिए हैं तो आपको फाइव परसेंट ऑफ टोटल मार्क्स, यानी कि टोटल का मार्क्स का जो है फाइव परसेंट, यानी देखा जाए तो आठ नंबर आपका होगा, आप सभी कैलकुलेट कर लेंगे तो आठ नंबर आपको एक्स्ट्रा जो है मिलेगा। इसके अलावा बी के लिए जो है तीन परसेंट टोटल मार्क्स का और ए के लिए दो परसेंट ऑफ टोटल मार्क्स।
तो यहाँ पे जो एनसीसी होल्डर है उन्हें अलग से जो है यहाँ पे बेनिफिट मिलने वाला है। तो कोई भी सवाल हो कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और मैंने इस वीडियो में जो क्वालिफाइंग मार्क्स इस साल का था वो मैंने आप सभी को बता दिए हैं। I hope आप सभी अपनी तैयारी अच्छे तरह से कर रहे होंगे और एग्जाम पैटर्न भी इस साल चेंज है, इसलिए आप सभी तैयारी अच्छे से करें। और टाइम पर जो है आपको ध्यान देना है, क्योंकि टाइम इस साल जो है काफ़ी कम आपका दिया गया है, मात्र साठ मिनट ही दिया गया है और अस्सी प्रश्न आपको सॉल्व करना है। तो इस पर भी आपको ध्यान देना है क्योंकि टाइम काफ़ी कम आपको देखने को मिलेगा। कोई भी सवाल हो कमेंट सेक्शन में बताइएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।